Hello guys, welcome back to the channel. आज हम बात करते हैं, आ, वैसे तो मैं ग्रुप के ऊपर Video बना रहा था, लेकिन ग्रुप से पहले कुछ दो तीन छोटे छोटे से टॉपिक हैं, उनको कवर करते हैं जब हम ग्रुप को पढ़ेंगे। ठीक, ये भी दो दो मार्क्स में इनके क्वेश्चन आ जाते हैं, आइए देखते हैं। तो जैसे कि इस यूनिट में से क्वेश्चन आता है, कोई सेट दे रखा होता है किसी बाइनरी ऑपरेशन के साथ, वो प्रूव कराया जाता है कि वो ग्रुप है या नहीं है, या अबेलियन ग्रुप है या नहीं है। तो उन्हीं में से कुछ छोटे छोटे से टॉपिक जनरेट होते हैं, तो आइए देखते हैं। सबसे पहला आता है Semigroup. Semigroup क्या होता है? ठीक, an algebraic structure is called a Semigroup if it is satisfy the following property. हम किसी सेट को Semigroup जब ही कह सकते हैं जब वो सेट ये दी हुई कुछ प्रॉपर्टियों को सेटिस्फाई करेगा। जै वो प्रॉपर्टी है एक क्लोजर प्रॉपर्टी और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। ये मैंने आपको प्रीवियस Video में पहले पहले प्रॉपर्टी सारी करा दी है, ठीक है। तो क्लोजर प्रॉपर्टी, क्लोजर प्रॉपर्टी क्या कहती है कि यदि कोई वो है क्या, क्लोजर प्रॉपर्टी में यदि कोई एलिमेंट है किसी सेट के, अगर उन पर कोई बाइनरी ऑपरेशन अप्लाई किया जा रहा है, ऑपरेशन को अप्लाई करने के बाद जो रिजल्टेंट आएगा वो भी उसी सेट को बिलोंग करना चाहिए, ठीक। और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी तो आप जानते ही हैं, उन पर अगर कोई बाइनरी ऑपरेशन अप्लाई किया जा रहा है तो उसके राइट हैंड साइड या लेफ्ट हैंड साइड में ऑपरेशन को कैसे भी अप्लाई करें जिसकी वैल्यू पर कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक। तो अगर कोई सेट इन दोनों प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहा है तो वो क्या Semigroup. अब आते हैं मोनोइड, ठीक है। एंड मोनोइड किसे कहते हैं? तो मोनोइड की खुद अपनी प्रॉपर्टी होती है भाई। मोन वो दो प्रॉपर्टी फॉलो कर रहा है, मोनोइड तीन प्रॉपर्टी फॉलो करता है, closure property, associative property and existence of identity element या इनवर्स एलिमेंट, ठीक। तो अगर ये तीन प्रॉपर्टी फॉलो करेगा तो अगर यही अगर कोई सेट दो की जगह तीन प्रॉपर्टी फॉलो कर रहा है इन तीनों प्रॉपर्टियों को, तो वो मोनोइड हो गया। अगर ये दो को सेटिस्फाई कर देता तो हम उसे कह देते हैं Semigroup है, ठीक। आइए इसी के साथ साथ मैंने यहाँ एक दो एग्जांपल डिस्कस किए हैं इन्हीं के, उन्हें देखते हैं। अब जैसे कि ये है Z plus और बाइनरी ऑपरेशन है एस्ट्रिक यानी कि मल्टीप्लिकेशन। इसका मतलब है Z plus यानी कि पॉजिटिव इंटीजर्स। जो यहाँ पे सेट है वो किसका है? पॉजिटिव इंटीजर्स का है। इसका मीनिंग है पॉजिटिव इंटीजर्स, ठीक है। इंटीजर आप जानते हैं क्या होते हैं, पॉजिटिव इंटीजर। अब अब हम देखते हैं इसमें क्वेश्चन के साथ साथ ये भी दे रखा है आगे का स्टेटमेंट कि उन अगर ये ऑपरेशन अप्लाई करते हैं तो रिजल्ट क्या आएगा हमारे पास, ये आएगा b to the power a, और ए भी क्या है, इनको बिलोंग करेंगे। क्लोजर प्रॉपर्टी निकाल, क्लोजर प्रॉपर्टी देखते हैं इसकी।
एक ऑपरेशन दे रखा है, ऑपरेशन को, ऑपरेशन क्या है, बाइनरी ऑपरेटर है, यानी क्लोजर प्रॉपर्टी तो ये सेटिस्फाई कर रहा है। अब इसकी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी देखते हैं, A star B star C, A star B star C, ठीक। तो आइए देखिए कि इसको सॉल्व करने पे according to the definition of question हमें क्या मिल जाएगा, ए स्टार सी बी लिख रखा है मैंने, और इसको सॉल्व करने पे ये इसकी पावर हो जाएगा। तो रिजल्टेंट आया यहाँ एल एच एस में ये। अब आर एच एस में देखते हैं, आर एच एस में, आर एच एस में जब एसोसिएटिव है तो सेम आना चाहिए कि इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, B to the power A, B to the power A, ठीक। इसको सॉल्व करेंगे तो ये इसकी पावर, ये सी की पावर बी, बी की पावर ए, और ये सी की पावर बी ए, तो ये क्या दोनों सेम नहीं है, ठीक। यानी कि L H S is not equals to R H S. तो इससे हम कह सकते हैं कि ये एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को फॉलो नहीं कर रहा है। तो ये जो सेट आपको दे रखा है, ये एल्जेब्रिक जो स्ट्रक्चर दे रखा है, वो आपका क्या, क्या नहीं है, Semigroup नहीं है। जब ये Semigroup नहीं है तो मोनोइड तो हो नहीं सकता, क्योंकि वो तो वैसे भी तीन प्रॉपर्टी फॉलो करता है, ये तो उसी की दूसरी प्रॉपर्टी को फॉलो नहीं कर रहा। एक और देखते हैं, क्यू और ये क्यू से क्यू, क्यू होता है वो रेशनल नंबर्स, ठीक। क्लोजर प्रॉपर्टी की सारी की सारी एंट्री सेट को बिलोंग करनी चाहिए। अब कंसीडर किया है इसमें जो क्यू को बिलोंग करेंगे, क्यू की फॉर्म यही तो होती है, पी अपॉन क्यू की form X Y M, M over N, ठीक है, वो सारे क्या क्यू को बिलोंग कर रहे होंगे। इन दोनों में एक जो डिवाइड का ऑपरेशन अप्लाई करने पे हमें रिजल्टेंट ये आया है, ये भी भाई पी अपॉन क्यू की फॉर्म में आया है रिजल्टेंट। जो ये रिजल्टेंट इसका निकल के आया है वो किसकी फॉर्म में आया है, पी एंड क्यू की फॉर्म में। तो it means divide एक बाइनरी ऑपरेटर है और एक क्लोजर प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहा है। अब इसकी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी देखते हैं। Associative property A, A star B star C, C A star B star, और वो किसके सेट ए को बिलोंग कर रहे होंगे। यहाँ एक और नया वो मान ले पी अपॉन क्यू, जो भी क्यू को बिलोंग कर रहा होगा। दोनों जगह सॉल्व करने पे जो रिजल्टेंट निकल के आया है वो आया है X N P M Q Y, इधर आया है एक्स एन क्यू और वाई एम पी, जो कि सेम नहीं है, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी नहीं है, तो ये क्या Semigroup नहीं है, ठीक। एक और छोटा सा क्वेश्चन डिस्कस किया है, वो एक खास पर्पज से डिस्कस किया है, वरना मैं ज़्यादा न्यूमेरिकल इसमें देना नहीं चाह रहा था। ये कोई बाइनरी रिलेशन वो एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर है, वो डिफाइन किया गया है जीरो वन टू पे, और उसको कैसे डिफाइन किया गया है, स्टार ऑपरेटर, यानी कि इसके साथ डिफाइन किया गया है। और उसकी डेफिनेशन ये है, ए प्लस बी अगर दोनों का एडिशन लेस देन और नहीं, हाँ less than equal to two है तो तो ये ऑपरेशन होना चाहिए, अगर ग्रेटर देन टू है तो ये ऑपरेशन होना चाहिए। तो इस चीज को बनाने से पहले ये इस डेफिनेशन को फुल अप करने के लिए एक कॉन्सेप्ट आता है कंपोजिशन ऑफ टेबल का। ठीक, तो कंपोजिशन टेबल कैसे डिजाइन करते हैं, आइए। इसमें क्या रो और कॉलम्स होते हैं, जो एलिमेंट आपको दे रखे हैं जिनके ऊपर ये डिफाइन है उतने ही तो रो और उतने ही कॉलम, और इस ऑपरेटर पर डिफाइन है। Zero into zero less than two है, zero into zero less than two है ना, तो लेस देन टू के लिए कौन सी कंडीशन है, ए प्लस बी, यानी जीरो जीरो को ऐड करने पे zero, zero into one zero less than add कर दिया, सिंपल ऐड कर दिया, simple one, one into one one less than two है लेकिन ऐड होगा वन प्लस वन टू, ठीक, one into two two, two less than equal to है टू के, यस, अब ऐड होगा टू इंटू नहीं, यहाँ इक्वल टू नहीं आएगा, सॉरी यहाँ इक्वल टू नहीं है कंडीशन में, जब यहाँ जीरो आया, हाँ two into one greater than हो गया तो इस कंडीशन में आ गया, टू प्लस वन कितना हो गया थ्री, थ्री माइनस थ्री क्या आ गया जीरो। अब इस वाले फॉर्मेशन से zero, two into one greater than zero, two into four, four minus three one, आपको नहीं टू, इधर टू, आपको ये कंपोजिशन टेबल आया होगा समझ में। अब देखिए इस कंपोजिशन टेबल में आपने एक चीज नोटिस की कि जो एंट्री हमें वहां पे दी गई थी रिलेशन के लिए वही सारी की सारी एंट्री इसकी फिल की गई है अंदर कंपोजिशन में, ठीक। तो जिससे ये पता चलता है कि क्लोजर प्रॉपर्टी को तो सेटिस, अगर ऐसी मतलब मैट्रिक्स बनाने पे अगर ये चीज आ रही है तो हम इजीली कह सकते हैं कि ये क्या है, ये क्लोजर प्रॉपर्टी को तो सेटिस्फाई इजीली करेगी, ऐसा कोई क्वेश्चन होगा तो, ठीक। अब इसकी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी देख लेते हैं। ये तीनों इसमें बिलोंग कर रहे हैं, अगर तीनों को हम अप्लाई कर रहे हैं तो दोनों जगह जीरो जीरो मिल रहा है, जिससे कि ये एसोसिएटिव है। अब हम कह सकते हैं कि ये Semigroup है।
क्या है ये Semigroup है। अब इसमें हम एग्जिस्टेंस, आइडेंटिटी एलिमेंट का एग्जिस्टेंस भी देखते हैं। भैया इसमें सबसे बड़ी बात है जीरो है, जीरो को किसी के साथ ऐड करेंगे तो क्या उस चीज पे फर्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा, तो इसमें आइडेंटिटी एलिमेंट भी है। ठीक, देखिए हम मतलब कि जीरो को यहां से पता किया है कि जीरो क्यों है, जीरो के साथ अप्लाई करने पे हमें पूरी की पूरी एज इट इज एंट्री मिल गई थी, इसीलिए जीरो हमारा क्या है, आइडेंटिटी एलिमेंट। दोनों तरफ आप देख सकते हैं। ठीक, तो अब हम कह सकते हैं कि ये क्या है, एक मोनोइड है, क्योंकि इसमें तीनों की तीनों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो गई। अब आज हमने क्या डिस्कस किया, एक तो Semigroup, एक मोनोइड, जिसकी दो प्रॉपर्टी आपको बता दी गई है। अब आता है इसके, अब इसके बाद जो आगे की वीडियो में टॉपिक डिस्कस किया जाएगा ग्रुप, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक। ठीक, थैंक यू।